आजकल हमारे शरीर का ढांचा 40 वर्ष के उम्र जाते जाते कमज़ोर होने लगता है, यानी हर तरफ से उसे नुकसान होता है। लेकिन अगर आप इस एक गोली को खाते हैं तो आपके शरीर का ढांचा 100 सालों तक टिका रहेगा, कभी भी उसे कमजोरी नहीं होगी। चाहे आपकी उम्र 50 वर्ष हो, 60 वर्ष हो, 70 80 हो, कभी भी कमज़ोर नहीं होगा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे हेल्थ चैनल Hindi Medical में। आज फिर एक हेल्थ वीडियो के साथ मैं सोनू ठाकुर उपस्थित हूँ। दोस्तों, हमारे शरीर का पूरा ढांचा हमारे हड्डियों पे टिका रहता है और इसलिए हर उम्र में हड्डियों का मजबूत रहना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। 30 वर्ष के उम्र तक हमारे हड्डियों का विकास होता है, लेकिन 30 वर्ष के बाद विकास रुक जाता है। इसलिए 30 वर्ष के बाद हड्डियों पर काफ़ी ज़्यादा विशेष ध्यान देना पड़ता है। नहीं तो आज के समय आप देख ही रहे हड्डियों संबंधित कई तरह की लोगों की समस्याएं हो रही हैं। गर्दन में दर्द, पीठ में दर्द, घुटनों में दर्द, पैर में दर्द, अर्थराइटिस, गठिया, यानी कई तरह की समस्याएं हो रही हैं, जिसका मुख्य कारण है हड्डियों का कमज़ोर होना। पहले ये सब समस्याएं ज़्यादा उम्र के लोगों में ही देखने को मिलती थी, लेकिन आज के समय कम उम्र के लड़के हो, युवा, उन्हें भी हड्डियों संबंधी समस्याएं हो रही हैं, जिसका मुख्य कारण है हमारी जीवन शैली और हमारा खान पान। जीवन शैली ऐसी हो गई आज के समय कि हम ज़्यादा से ज़्यादा बैठ कर काम करना चाहते हैं, कोई भी शारीरिक मेहनत नहीं करना चाहता। और खान पान तो इतना बदल गया कि पहले काफ़ी ज़्यादा लोग डेयरी प्रोडक्ट्स, दूध, दही, मक्खन, घी का उपयोग करते थे, जिससे हड्डियों में भरपूर मात्रा में Calcium मिलता था और हड्डियां मजबूत रहती थी। लेकिन आज के समय वही हमारा खान पान फास्ट फूड, जंक फूड, तेल मसालों वाले चीज़ों पे काफ़ी ज़्यादा निर्भर हो गया। एक तो वो हमारे शरीर को काफ़ी ज़्यादा नुकसान करते हैं, ऊपर से इसमें ना ही कोई Calcium मिलता है, ना ही विटामिन मिलता है, ना ही पौष्टिक तत्व मिलता है, जिससे हमारे शरीर का कमज़ोर होना आम बात है। और इसी कारण हमारी हड्डियाँ भी कमज़ोर होते रहती है, जिससे हमारे पूरे ढांचे पे असर पड़ता है। जब भी आप डॉक्टर के पास जाते हैं, आप कहते हैं कि हमारी हड्डियों में कमजोरी है, तो हमेशा आपको डेयरी प्रोडक्ट्स लेने की सलाह कर देते हैं या तो Calcium सप्लीमेंट लेने की सलाह देते हैं। और आज के समय हर उम्र के लोग Calcium सप्लीमेंट लेना काफ़ी पसंद कर रहे हैं खुद को हड्डियों को मजबूत करने के लिए। तो दोस्तों, अगर आप भी चाह रहे हैं कि कोई ऐसा Calcium सप्लीमेंट इस्तेमाल करें जिससे हमारी हड्डियां 100 सालों तक टिका रहे, कोई उसमें कमजोरी ना हो, ना ही कोई उसमें परेशानी हो, तो आज हम इस वीडियो में आपको एक ऐसे Calcium Tablet के बारे में बताएंगे जो भारत का नंबर वन Calcium सप्लीमेंट है। अगर आप इसका एक गोली रोज़ इस्तेमाल करते हैं तो आपकी हड्डियां कभी भी कमज़ोर नहीं होगी, चाहे आपकी उम्र 50 वर्ष हो, 60 वर्ष हो, 70 वर्ष हो, यानी ताउम्र आपकी हड्डियों में कभी कमजोरी नहीं होगा। इतना बेहतरीन ये सप्लीमेंट काम करता है। तो आज हम उसी सप्लीमेंट के बारे में दोस्तों बात करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का बटन दिया गया है, उस पर क्लिक कर चैनल को सब्सक्राइब करें।
दोस्तों, आज हम जानेंगे सेलकाल 500 टैबलेट के बारे में, जो इंडिया का number one doctor prescribe calcium tablet है। यानी सबसे ज़्यादा डॉक्टर Calcium के टैबलेट के लिए इसी को पर्चे पर लिखते हैं, जिसका मुख्य कारण है इसका रिजल्ट जो काफ़ी बेहतरीन आता है। यह आपके शरीर में काफ़ी तेज़ी से Calcium की पूर्ति करता है, जिससे आपकी हड्डियाँ कभी भी कमज़ोर नहीं होती है, चाहे आपकी उम्र कितनी भी हो, 50 वर्ष हो, 60 वर्ष हो या 80 वर्ष हो। खासकर ज़्यादा उम्र के लोग तो रेगुलर इसका इस्तेमाल करते हैं, एक एक गोली अपने हड्डियों को हमेशा मजबूत रखने के लिए। सेलकाल 500 टैबलेट के पहले कुछ कॉमन बातें जान लेते हैं, फिर इसके मुख्य फ़ायदे जानेंगे। सेलकाल 500 टैबलेट टोरेंट फार्मा कंपनी द्वारा बनाई जाती है। टोरेंट भारत के टॉप कंपनियों में आती है और इसके सभी प्रोडक्ट का रिजल्ट काफ़ी बेहतरीन आता है। आप टोरेंट कंपनी का कोई भी प्रोडक्ट लीजिए, काफ़ी बेहतरीन रिजल्ट आता है, क्योंकि भारत की टॉप कंपनियां हैं ये। सेलकाल 500 टैबलेट की कंपोजिशन की बात करें तो इसमें elemental calcium 500 milligram, vitamin D three 250 international unit पाया जाता है। विटामिन डी थ्री हमारे शरीर में Calcium का अवशोषण करता है। अगर इसकी कमी हमारे शरीर में होती है तो हमारे शरीर में Calcium कम होने लगता है, क्योंकि उसका अवशोषण नहीं हो पाता है। इसलिए विटामिन डी थ्री भी काफ़ी ज़रूरी है शरीर में Calcium की पूर्ति के लिए। और इसके पैकेट के ऊपर दिया है, अगर आप इसका दो टैबलेट खाते हैं तो आपको चार गिलास दूध इतना ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। सोच लीजिए, यानी एक टैबलेट खाएंगे तो दो गिलास बराबर दूध। अगर आप दूध नहीं पीते हैं, इसका एक टैबलेट खा लिए तो आपको दो गिलास दूध बराबर इतना शक्ति यानी Calcium आपको मिल जाएगा। सोच लीजिए कितना ज़्यादा फ़ायदेमंद है। यह पंद्रह गोली के पत्ते में आता है, जिसकी एमआरपी इस समय एक सौ चौवालीस रुपये तीस पैसे है। एमआरपी पहले कम थी, इस समय बढ़ी है, फिर भी इस पर बिकने में कोई असर नहीं है। काफ़ी ज़्यादा बिक रहा है। इंडिया का नंबर वन Calcium Tablet है, क्योंकि इसका रिजल्ट काफ़ी बेहतरीन आता है। इसके मुख्य फ़ायदे की बात करें तो ये हमारे HaddiyoKoMajbootKarta है, हमारे जोड़ों को जो जॉइंट वाले जगह होते हैं उससे मजबूत करता है, हमारे मसल्स के ग्रोथ को बढ़ाता है, हमारे हड्डी के घनत्व को बढ़ाता है। हड्डियाँ जब कमज़ोर होती हैं तो घनत्व कम होने लगता है, लेकिन जब आप इस टैबलेट का इस्तेमाल करेंगे तो घनत्व भी बढ़ेगा। ये हमारे इम्यूनिटी पावर को भी मजबूत करता है, क्योंकि इसमें विटामिन डी पाया जाता है। एक प्रकार से आपके पूरे शरीर का हड्डियों का ढांचा जिस पे टिका है उसे पूरी तरह मजबूत करता है। आपका शरीर कभी कमज़ोरी नहीं होता है, यानी आपके शरीर में किसी भी प्रकार की हड्डियाँ कमज़ोर नहीं होगी, चाहे कोई भी हड्डी हो। तो आप हमेशा स्वस्थ रहेंगे, हमेशा चलते फिरे रहेंगे, ना ही कभी आपके हड्डियों में दर्द की समस्या दिखेगी, चाहे आपकी उम्र कितनी हो। खासकर जिन लोगों की उम्र ज़्यादा होती है उन्हें तो रेगुलर इसका इस्तेमाल करना चाहिए एक एक गोली, क्योंकि सबसे ज़्यादा उन्हें दिक्कत होता है, उनकी हड्डियाँ ज़्यादा कमज़ोर होती है।
ऐसे भी कम उम्र के लोगों में जिनका Calcium की कमी होती है, ज़्यादा दौड़ने उड़ने वाले लड़के होते हैं, वो भी काफ़ी ज़्यादा इन सब टैबलेट यानी Calcium का टैबलेट का सेवन करते हैं कि उनकी हड्डियाँ मजबूत रहे और सबसे ज़्यादा डॉक्टर भी इससे प्रिस्क्राइब करते हैं। तो कभी भी आपको Calcium का टैबलेट लेना हो तो सेलकाल 500 लीजिएगा, आपको काफ़ी बेहतरीन रिजल्ट मिलेगा। और किसी भी उम्र में अगर आपको लग रहा है कि Calcium की कमी है तो इसी का सेवन करिए, आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा, आपकी कभी भी हड्डियाँ कमज़ोर नहीं होगी।